आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है siddhant agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप सबको हमारी तरफ से तोहफा, लेकिन ये तोहफा डिपेंड करेगा आप हमको कितना सपोर्ट करते हो। क्वेश्चन आंसर फॉर्म में मैं मंथली current affairs करूंगा। ये हमारे पेड कोर्स में भी जाएगा जो बैंक के कोर्स है, और आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी बताओ, और इसको आपको ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है। बेस्ट 300 current affairs मैं हर महीने के कवर करूंगा। फिलहाल चाहे gi tag हो, चाहे बुक्स एंड ऑथर्स हो, चाहे अपॉइंटमेंट हो, चाहे कुछ भी हो, वन डे एग्जाम्स के लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। लेकिन again you have to show the support, आपको हमको सपोर्ट दिखाना पड़ेगा, क्योंकि जब आप सपोर्ट दिखाते हो, जब आप शेयर करते हो, जब लाइक्स आते हैं, कमेंट्स आते हैं, तो हमको बहुत मोटिवेशन मिलता है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर हम लोग काफी डिमोरलाइज हो जाते हैं कि यार ये इसको कंटिन्यू करें कि ना करें। तो gi tag से हम शुरू कर रहे हैं। कल बुक्स एंड ऑथर्स में करूंगा, अपॉइंटमेंट्स में मैं करूंगा, सब कुछ करेंगे हम, एक एक चीज, मतलब कुछ नहीं छोड़ेंगे। और महीने के एंड में बेस्ट 300 current affairs मैं लेके आऊंगा, यानी कि एग्जाम्स में कुछ भी नहीं छूटने वाला। तो हम बात करेंगे आज gi tag, सितंबर के महीने में किन प्रोडक्ट्स को gi tag मिला है। तो सबसे पहले तो gi tag की बात कर लेते हैं। मैं आपको बता देता हूं फॉर्मेट इस तरीके का रहेगा, ठीक है, ऐसा ये क्वेश्चन देन आंसर और उसके बाद पूरा एक्सप्लेनेशन, ठीक है। तो अगर gi tag की बात करें तो इसका नाम होता है, फुल फॉर्म है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। तो ये एक नाम है, साइन है जो प्रोडक्ट्स को दिया जाता है। अगर मान लीजिए कि आपकी, आप जैसे, आप कहीं रहते हैं और वहां पे कोई चीज बड़ी बढ़िया मिलती है, और अगर उसको gi tag मिल गया कि भाई ये इस जगह की स्पेशलिटी है, आपकी जगह उस प्रोडक्ट से जानी जाएगी, तो एक तो वो जगह फेमस होती है, दूसरी बात उस प्रोडक्ट भी फेमस होता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ट्रिप्स एग्रीमेंट gi tag को बहुत प्रॉपरली डिफाइन करता है। तो gi tag मिलते रहते हैं, और वही है कि इट इज, ये क्यों है, ताकि जो यूनिक ट्रेडिशंस ऑफ कम्युनिटीज हैं उनको प्रोटेक्ट किया जाए। बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज आप देख रहे हैं, मान लीजिए कि मिर्च है, कहीं मिर्च बहुत बढ़िया, जो ये कम्युनिटीज है मिर्च बहुत बढ़िया उगाती है, लौंग है बहुत बढ़िया उगती है, लेकिन भाई ये कंपनी, ये बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज क्या करेंगी, जैसा कि पहले होता था ब्रिटिश, जैसा हमारे साथ ब्रिटिश ने किया था कि बड़ी बड़ी इंडस्ट्री ने हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री को तबाह कर दिया। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री जो कि काफी बूमिंग थी खराब कर दी। तो ये ना करें बड़ी इंडस्ट्रीज भाई, ये जो ट्रेडिशनल नॉलेज है, जिस तरीके से ये कोई प्रोडक्ट को बनाते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, उसका इंपॉर्टेंस इतना ज्यादा रहता है, ये इंडस्ट्रीज ना खराब करें, इसीलिए gi tag और इंपॉर्टेंट हो जाता है।
तो gi tag एग्जाम में भी पूछा जाता है, पूछा ही जाता है, चाहे वो UPSC का एग्जाम हो, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो, चाहे बैंक का एग्जाम हो, लेकिन gi tag इज इंपॉर्टेंट। आपको बता दूं कि बैंक्स की वांट्स आई हैं, बहुत सारी आई हैं। हमारा शानदार बैंकिंग का वीडियो ऑन डिमांड कोर्स आपके लिए उपलब्ध है, साढ़े चार सौ प्लस घंटे का कंटेंट है और इतना शानदार कंटेंट है कि क्या बताएं, और बहुत ही कम दामों में। तो आप इन कोर्सेज को जरूर अवेल कर सकते हैं। तो हम अब शुरू करते हैं सितंबर महीने के important gi tag. Which state Sirarkhong chilli and Tamenglong orange have been given geographical index GI tag? अब आप समझिए कि सिरारखोंग चिली, ये मिर्च और ये जो ऑरेंज है, इसको एलिफेंट चिली भी बोला जाता है, ये इनको gi tag मिला है। तो सबसे पहले तो ये सवाल में आपको पता होना चाहिए, ये सवाल में दो तीन सवाल और कवर्ड है, सवाल से सवाल निकलेंगे। पहली बात तो सिरारखोंग चिली और तमेंगलोंग ऑरेंज को gi tag मिला है। अब ये कौन से राज्य में है? देखिए सिरारखोंग, तमेंगलोंग, ये आप समझ ही गए होंगे, ये नॉर्थ ईस्टर्न नेम है। कभी-कभी क्या होता है ना कि आप नाम से देखा करिए, नाम से भी अगर आप देखेंगे ना तो दो तीन ऑप्शन तो ऐसे एलिमिनेट हो जाते हैं। तो राजस्थान तो होगा नहीं, राजस्थान में ना ही सिरारखोंग ना ही तमेंगलोंग, इस तरीके की जगह तो वहां पे नहीं मिलती है। तो पहला तो यही सवाल बन गया कि सिरारखोंग चिली और तमेंगलोंग ऑरेंज को gi tag मिला। अच्छा, दूसरा सवाल यह है कि भाई ये कौन से राज्य में है? तो मेघालय में हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, तमिलनाडु में नहीं हो सकता है। मैंने बताया ना कि ये आप देखिए सिरारखोंग और तमेंगलोंग, ये नॉर्थ ईस्टर्न नाम लग रहे हैं आपको। तो तमिलनाडु, राजस्थान एलिमिनेट हो गया, बचा मेघालय और मणिपुर। करेक्ट आंसर है इसका Manipur. So D Manipur is the correct answer. तो यहां पे इनको ग्रो किया जाता है और उनको gi tag मिला है। वेरी गुड, तालियां बजाइए। अच्छा, और किसको किसको gi tag मिला है? सितंबर के हैं, याद रखिएगा। चीकू फल होता है ना, चीकू आप खाते होंगे, बड़ा अच्छा लगता है। विराट कोहली का नाम, निक नेम भी चीकू है। <laughs> तो चीकू जो है वो पालघर महाराष्ट्र में, पालघर वहीं जहां पे आपको याद होगा कि लिंचिंग हुई थी और काफी इस पे बवाल भी हुआ था। तो चीकू महाराष्ट्र के पालघर में उगाया जाता है, उसको भी gi tag मिला है। ओके, उसके बाद शाही लीची, याद रखिएगा ये आसान है। अगर आप बिहार में रहे, मैं जैसे मैं मुजफ्फरपुर में रहा हूं 2002 में, तो वहां पे लीची बहुत बहुत बेहतरीन मिलती है और बहुत ही कम दामों पे। जो लीची आपको यहाँ पे 60 से 70 रुपए किलो मिलेगी, 50 से 60 रुपए किलो, वो आपको वहां 10-15 रुपए किलो मिलेगी। तो बिहार, वैसे बिहार का जो मुजफ्फरपुर है वो शाही लीची के लिए फेमस है बहुत ज्यादा। तो शाही लीची जो है वो बिहार, बिहार में लीची पूरे बिहार में बहुत, अगर बहुत सस्ती मिलती है वहां की लीची, वहां पे जो लीची होती है। जहां पे प्रोडक्शन ज्यादा होता है ना किसी भी चीज का, जहां पे प्रोडक्शन ज्यादा होगा वो चीज वहां पे सस्ती मिलेगी। अरब में पेट्रोल बहुत सस्ता है, सऊदी अरब में, ओपेक कंट्रीज के अंदर आता है वो, तो सऊदी अरब में पेट्रोल बहुत सस्ता है। जो गल्फ कंट्रीज है वहां पे पेट्रोल, पानी महंगा है वहां पे।
स्पाइनी ब्रिंजल, बैंगन खाया होगा आपने, बैंगन का भरता, ये कहां पे है? वेलोर में। स्पाइनी ब्रिंजल को भी gi tag मिला है। अगली बार से मैं कोशिश करूंगा कि सबकी तस्वीरें लगा दूंगा। उसके बाद वेस्ट बंगाल, सरभाज और सारपुरिया, ये दो मिठाइयां हैं, इनको भी gi tag मिला है। ये वेस्ट बंगाल की मिठाइयां हैं, सरभाजा और सारपुरिया, मैंने नहीं खाई है। फिर हापुस तो आसान है, हापुस आम, आम की बहुत ज्यादा वैरायटी आती है। दशहरी यूपी में बहुत बिकता है और दशहरी बहुत ही मीठा आम भी होता है। दशहरी हो गया, लंगड़ा हो गया, अल्फोंसो हो गया, चौसा हो गया। हापुस मैंगो जो है वो महाराष्ट्र का, इसको भी gi tag मिला है, बहुत बढ़िया। अब उसके बाद अगेन दूसरा सवाल, सोजात मेहंदी जो है इसको gi tag मिला है। अब ये कौन से राज्य की है बताइए? सोजात मेहंदी जो है उसको भी gi tag मिला है। Which state is it related to? तो देखिए दोस्तों, ये बड़ी, ये जो मेहंदी होती है, मैं आपको बता दूं कि सरकारी gi tag देती है, ठीक है, जैसे इंडियन गवर्नमेंट जो है वही gi tag देती है। तो ये जो मेहंदी होती है, लोग मेहंदी लगाते हैं, <laughs> इनफैक्ट ये तो प्रोफेशन है। आपको बताऊं कि शादी, जब शादी में तो मेहंदी का सीजन होता है तो आ, आ, काफी जो लोग हैं वो मेहंदी का बिजनेस करते हैं कि भैया हम मेहंदी लगा रहे हैं, सौ सौ रुपए, दो दो सौ रुपए मेहंदी लगाने का लेते हैं। अच्छा बिजनेस है वो, अगर आप अच्छी आर्ट आपकी अच्छी है, मेरी तो बहुत ही खराब हैंड राइटिंग आर्ट दोनों, तो आप कर सकते हो। तो सोजात मेहंदी जो है इनको gi tag मिला है। ये कौन से राज्य से है? ये राजस्थान से है। सर इसको याद कैसे रखेंगे? ठीक है, हम बताते हैं। इसमें जे ए आ रहा है, ठीक है, सो जा, जे ए आ रहा है, और राजस्थान में भी जे ए आ रहा है, आप ऐसे याद रख लीजिए, ठीक है। तो राजस्थान इज इक्वल टू सोजात। देखिए आपको ये जो वन लाइनर्स है ना, आपको ट्रिक्स बनानी पड़ती है कि आप इसको याद कैसे करेंगे, क्योंकि देखिए जो समझने वाला होता है वो तो आप समझ लेंगे, लेकिन ये तो वन लाइनर्स है। तो सोजात मेहंदी आपको याद करना पड़ेगा। तो they, they are from Rajasthan. अब आप ये देख सकते हैं, ठीक है, और ये पाली डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान में यहां पे सोजात की मेहंदी जो है वो लगाई जाती है और ये अपने कलर और फ्रेग्रेंस के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। अब इस मेहंदी को भी gi tag मिला है, अब इसके दाम भी बढ़ जाएंगे, अच्छी बात है। ओके, राजस्थान में पंद्रह, पंद्रह और प्रोडक्ट्स जैसे बीकानेरी भुजिया, बागरू प्रिंट, संगानेरी प्रिंट, इनको भी gi tag मिला है। अब इसमें सोजात मेहंदी भी आ गई है। ओके, स्वीट क्यूकम्बर, क्या बात है, खीरा, इसको भी gi tag मिला है। खीरे को भी gi tag, आप कभी भी खीरा खाओ ना, हमेशा याद रखना अच्छा इसको भी gi tag मिला है, ऐसे भी आप याद कर सकते हो। कभी भी याद रखना बेटा, कभी भी खीरा खाओ, ओके इसको gi tag मिला है, चलते फिरते याद करते रहो।
कौन से स्टेट में है? Maharashtra, Assam, Nagaland, Manipur. The correct answer is Nagaland. Nagaland की कैपिटल क्या है? चलो कमेंट बॉक्स में बताओ। तो नागालैंड स्वीट क्यूकम्बर के लिए फेमस है और इसको भी gi tag मिला है। कभी भी खीरा खाओ, याद रखना, अगर अच्छा खीरे का अच्छा टेस्ट हुआ तो हमेशा नागालैंड, ओ माय गॉड, जब भी मैं नागालैंड जाऊंगा तो स्वीट क्यूकम्बर जरूर खाऊंगा। क्यूकम्बर में, खीरे में 90% पानी होता है, तो इनको भी gi tag मिला है as an agricultural product under GI identification of goods registration and production act 1999। Okay, north east region में खीरा जो है वो बहुत ज्यादा उगाया जाता है। नागालैंड की बात करें तो ये सबसे ज्यादा पांचवें नंबर पे आते हैं जो सबसे ज्यादा वहां पे उगाया जाता है, कल्टीवेटेड है और प्रोडक्शन में तीसरा है। बहुत अच्छी बात है। नागा क्यूकम्बर्स ये अपनी स्वीटनेस और ग्रीन कलर के लिए फेमस है। वो कहते हैं ना कि वो ऊपर का काट दो, ऐसे घिस दो तो झाग निकलता है, तो उससे कड़वाहट कम हो जाती है। पोटेशियम में रिच होते हैं ये, लो कैलोरीज, तो ये बहुत अच्छा होता है। सैलेड में अक्सर क्यूकम्बर्स को यूज किया जाता है, खीरे का रायता बनता है, हो दाल चावल के साथ खीरे का रायता को मजा आ जाती है। तो कभी भी खीरा देखो हमेशा नागालैंड याद आना चाहिए, और नागालैंड में gi tag, ओके, तो यही चीज है। तो क्यूकम्बर नागालैंड से आया है, लेकिन ये पहला नहीं है। नागालैंड में और भी चीजें हैं, जैसे टोमेटो, वाह टोमेटो, नागराजा चीली, तो इन दोनों को भी gi tag मिला है। अब इसको कैसे याद रखोगे भाई? खीरा टमाटर सलाद, जब भी खीर, अब खीरे में टमाटर भी डाल दो तो अगर टमाटर भी मिला तो ये कहां से आया है? ये आया है नागालैंड से, वहीं से इसको gi tag मिला है। चौथा, Judima rice wine, Judima rice wine जो है इसको भी gi tag मिला है। ये कौन से राज्य से है? ये है आसाम से। अब इसको कैसे याद करेंगे? देखो एम ए, एम ए का उल्टा होता है ए एम, तो आसाम में आ रहा है। इसके ऐसे भी आप याद रख सकते हो कि जुडीमा आसाम है ना, याद रखना है आपको, ठीक है। आप कैसे भी याद रखो, मैंने बताया ना gi tags को आपको याद रखने में मुश्किल हो सकती है, इतने सारे gi tags होते हैं। तो जुडीमा, जहां से ये खत्म हो रहा है वहां से ए आसाम शुरू हो रहा है, नहीं तो एम ए ए एस, तो दो तरीके से आप याद कर रख, रख सकते हो। तो जुडीमा राइस वाइन जो है वो आसाम की है, ये इस तरीके से ये बनाई जाती है जुडीमा। और वैसे भी आपको पता है कि नॉर्थ ईस्ट में और इधर वेस्ट बंगाल में चावल की खेती बहुत ज्यादा, चावल एक वाटर इंसेंटिव क्रॉप है, तो ये होम मेड राइस वाइन है। पूरा यूरोप वाइन पे जिंदा है, रेड वाइन है ना, लेकिन ये राइस वाइन है, चावल से इसको बनाया जाता है। आसाम की दिमासा ट्राइब जो है वो इसको बनाती है और ये पहली ट्रेडिशनल वाइन है नॉर्थ ईस्ट में जिसको gi tag मिला है। और राइस होता है ना, राइस की भी वैरायटी होती है, बासमती राइस होते हैं, फिर वो अलग अलग वैरायटीज होती हैं। तो ये चिपचिपे जो स्टिकी राइस होती है, चिपचिपे चावल से बनाई जाती है। इसको स्टीम किया जाता है और उसके बाद ट्रेडिशनल हर्ब्स डाली जाती हैं और उसके बाद बहुत अच्छा टेस्ट होता है। याद रखिएगा ये वाइन, इसका मतलब ये नहीं कि नशीली है ये, ठीक है, इसमें अल्कोहल नहीं मिलाया जाता है। ओके, विलो क्रिकेट बैट, विलो क्रिकेट बैट, इसको gi Tag मिला है। ये आसान है दोस्तों कि आ, कश्मीर जो है, कश्मीर की जो लकड़ियां, जो वहां के जो चिनार के पेड़ होते हैं बहुत लंबे लंबे, उससे उसकी लकड़ियां बहुत ठोस होती है, तो उससे बैट्स बहुत बढ़िया बनते हैं। तो विलो क्रिकेट बैट जो है that is, वो उसको gi Tag मिला और ये कश्मीर से आते हैं, कश्मीर को बिलोंग करते हैं। ओके, तो दोस्तों ये पांच सवाल थे gi tags सितंबर के इंपॉर्टेंट gi tags. ओके, अब कल हम बात करेंगे बुक्स एंड ऑथर्स की। बेस्ट 300 current affairs में तभी बनाऊंगा जब आप हमको थोड़ा सपोर्ट देंगे। कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स बरसा दीजिए, इसको खूब शेयर करिए जितना हो सके। भाई मेरा ये पहला इस तरीके का लेक्चर है और मेरी कोशिश यही रहेगी कि आपको इतने बढ़िया तरीके से याद कराऊं कि आप कभी भूले ही ना। ऐसी ऐसी ट्रिक्स बता दो कि आपको हमेशा याद रहे। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से siddhant agnihotri साइनिंग ऑफ।